जो देश की सबसे ताकतवर जाच एजनसी के रूप में आप सब के सामने प्रस्तुत की जाती है वो किस तरह से जाच करती है? किस तरह से लोगों को प्रतारित करती है? किस तरह से उनके परिवारों को प्रतारित करती है? और तो और जिसके कारण आज मैं पीसी कर रहा हूँ एक व्यक्ति को कहा गया तेरी बेटी कालेज कैसे जाएगी हम देखेंगे बेटी को धम देश के प्रधान मंत्री नरंदर मोदी का एक बयान आपको याद होगा जिसमें वो लगातार ये कह रहे थे कि EDCBI की कारवाही नहीं रुकेगी आखिर क्यों इस तरीके का बयान देश के प्रधान मंत्री नरंदर मोदी दे रहे हैं यह मान लिया जाए कि देश के प्रधान मंत्री अहिंकार दिखा रहे हैं, क्या यह मान लिया जाए कि बीजेपी पार्टी कहीं न कहीं कॉंग्रिस पार्टी यह तमाम विपक्षकी पार्टियों को सबक सिखाना चाहते हैं, या फिर यह मान लिया जाए कि जिस राज में बीज कि पार्टियां हमला वर यह कह रही है कि यहां पर केंद्री की सरकार ताना शाही दिखा रही है संजय सिंग बड़ा खुलासा कर रहे हैं और लगातर यह बात कह रहे हैं कि EDCVI पर कम से कम देश के प्रधान मंत्री को काम नहीं करना चाहिए क्यों क्योंकि EDCVI जो है निस्पक् पत्रकार बंधुओं को नमश्कार आज इस पत्रकार वारता के माध्यम से मैं पूरे देश को यह बताना चाहता हूँ कि Enforcement Directorate यानि की ED कैसे Enforcing Dictatorship बन गया है कैसे ताना साही पूर्ण रवईया अपनाए हुए है इसका एक एक करके आपके सामने आज खुलासा करूँगा ED जो देश की सबसे ताकतवर जाच एजनसी के रूप में आप सबके सामने प्रस्तुत की जाती है वो किस तरह से जाच करती है किस तरह से लोगों को प्रतारित करती है किस तरह से उनके परिवारों को प्रतारित करती है और तो और जिसके कारण आज मैं ये PC कर रहा हूँ एक व्यक्ति को कहा गया तेरी बेटी कालेज कैसे जाएगी हम देखेंगे बेटी को धमकी पत्नी को धमकी बुढ़े माबाप को धमकी मारना पीटना प्रतारित करना और उसके बाद जबरन बयान लेना यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह न्यायाले के सामने उन लोगों के बयान है जिनसे जबरन मार बीट करके उनके परिवारों को धमकी देकर उनसे बयान लिया गया और मैं एक एक करके नाम पढ़ रहा हूँ यह पहला नाम है चंदन रेड़ी का यह चंदन रेड़ी हाई कोर्ट में पेटिशन करते हैं माननी यह उच्छ न्यायाले में याचिका दाखिल करके यह बताते हैं कि एड़ी ने इनको मारा इनको पीटा इनके परिवार को धमकी दी और कहा जैसा हम कहते हैं वैसा लिख वरना तेरे परिवार का वो अंजाम करेंगे तो कहीं मुह दिखाने लायक नहीं रहेगा यह सारी बात हैं इसने लिखिया और इतना ही नहीं इस चंदन रेड़ी को इतना पीटा गया इतना मारा गया इतना मारा गया कि इसके दोनों कान के परदे फट गए मार मार के परतारित करके एडी का जो हिटलर शाही का गैस चेंबर है मैं कहूंगा वहाँ पर थर डिगरी टॉर्चर इस व्यक्ति को दे कर जबरन इससे साइन कराया गया और उसके बाद जब ये व्यक्ति कोट में जाता है तो अपने सारे दुखडे मानी न्याया लेके साम हमने इसने बयान किये कैसे इसका बयान लिया गया एडी में कैसे इसका बयान लिया गया एडी के अंदर और ये इस व्यक्ति की डॉक्टरी जांच है जो डॉक्टरी जाँच की कौपी मैं अभी आपको दूँगा ये दोनो डॉक्टरी जांच ये कहती है कि चंदन डेड़ी को मार-मार के उसके कान के परदे फार दिये गए उसको सुनाई नहीं दे रहा है यह डॉक्त्री की जाच आपको देता हूँ ऐसे कर रहे है इडी इंवेस्टिगेशन पहला आदमी चंदन रेड़ी दूसरा अरुन पिल्लाई अरुन पिल्लाई वो सक्स है जिसकी पत्नी को बेटी को परिवार को धमकाया गया डराया गया इडी ने बयान लिया औ न्यायाले में लिख कर देता है माननी न्यायाले के सामने कहता है मुझसे जबरन जूटा बयान इडी ने लिया मुझसे जबरन जूटा बयान इडी ने लिया अरुन पिल्लाई तीसरा व्यक्ति समीर महंद्रू समीर महंद्रू इसकी पत्नी को बुलाकर गिरिफतार करके र परिवार को प्रतारित किया गया जूटा और जबरन बयान एडी के द्वारा लिया गया एडी ने जूटा और जबरन बयान समीर महंद्रू से लिया और इसने किसी और के सामने नहीं माननी न्यायाले के सामने माननी न्यायाले के सामने समीर महंद्रू ने लिख कर दिया कि जबरन जूटा बयान लिया गया समीर महंद्रू तीसरा नाम भूसर बेलगावी इस व्यक्ति से भी एडी ने प्रतारित करके जूटा जबरन बयान लिया और इसने किसी और को नहीं जध साप को जाके का न्याएधिस महोदे मानी न्यायाले हमारी रक्षा कीजिए हमसे एडी ने झूटा जबरन घलत बयान लिया पाच्वा नाम मनास्वनी प्रभुने इससे भी एडी ने जबरन जूटा जबर्दस्ती का बयान लिया और बाद में इसने भी न्यायाले को लिख के दिया किसी और को नहीं ध्यान दीजेगा मेरी बात को माननी न्यायाले को लिख कर दिया कि न्यायाधीस महोदे जद साहब मुझसे E.D. वालों ने जबरन, जूटा, जबरदस्ती प्रतारित करके बयान लिया चट्वा नाम राघो रेडडी ये राघो रेडडी चट्वा नाम राघो रेडडी इसने न्यायाले के सामने जाकर कहा कि न्यायाधीस महोदे हमको तो दबाव बनाया जा रहा है राजनीतिक नेताओं के नाम लेने के लिए हम पर दबाव बनाया जा रहा है राजनितिक नेताओं के नाम लेने के लिए मैं पूछना चाहता हूँ किस के इशारे पर E.D. काम कर रही है किस के डबाव पर E.D. काम कर रही है किस के direction पर E.D. काम कर रही है क्योंकि एक बहुत चोकाने वाली बात इनके हाई कोट के पेटिशन में लिखी हुई है चंदन डेड़ी के क्या कह रहे ये कह रहे साब ED के अधिकारियों ने तो मारा पीटा कान के परदे फट गए वहाँ कुछ ऐसे भी लोग थे जिन्होंने हमको मारा पीटा जिनको जो ED के अफिशियल्स भी नहीं थे ऐसे लोग थे जो ED के अधिकारी नहीं थे उन्होंने भी हमारे साथ मार पीट की कौन से लोग है किस पार्टी के गुंडे ED के दफ्तर में जाके लोगों के साथ मार पीट कर रहे है कौन से लोग है जो ED के दफ्तर में जाते हैं पूस्ताच करते हैं मार पीट करते हैं और जबरन बयान लिखवाते हैं इसका खुलासा होना चाहिए माननी हाई कोट के सामने यह याचिका पड़ी है इसके साथ साथ मनीश सिसौधिया जी के पीयस रिंकू आप जानते कानून में नियम है किसी को भी बुलाओ नोटिस दो पूछताच करो कैमरे में पूछताच करो और सारी जानकारी आउन पेपर रखो एडी हवाई डिपार्टमेंट हो गया है फोन करता है बुलाता आजा बैठ इतने घंटे जा घर जा फिर आजा बैठ सुबा से सामतर फिर घर जा आप गुंडागर्दी करके धमका के डरा के कान के परदे फाड के तेरी बेटी कालेज कैसे जाएगी इस तरह का बयान देके जाच कर रहे हो इस तरह का बयान देके जाच कर रहे हो वैं देश के प्रदान मंत्री से पूछना चाहता हूँ आपने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया है बेटियों के नाम पर धमकी दी जाएगी तो कोई आदमी तो अपने प्राण भी सकता है कागज पे रसकत करना तो बहुत दूर्द की बात है लड़ना है तो सामने सामने लड़ो कायरों की तरह बेटी का पत्नी का परिवार का सहारा लेके मत लड़ो सामने सामने लड़ो जो भी लड़ाई करनी है सामने सामने करो और आपको याद होगा देश की पार्लेमेंट में देश की संस कि पिछले आठ वर्सों में तीन हजार छापे मारी ED ने की है और मात्र 0.5% दसमलो 5% ED का कन्विक्शन रेट है और ये कहने पर मुझे प्रिविलेज का नोटिस मिला बहुत अच्छी बात है देश की संसद में अब मुझे ये सारे मामले उठाने का अवशर मिल गया मैं विशेषा अधिकार समित के सामने इन ED के अधिकारियों को बुलाने के लिए आज ही ये सारे काथजात प्रस्तुत करूँगा कि ED के इन सारे अधिकारियों को बुलाया जाए विसेसा अधिकार संसत की विसेसा अधिकार समित के सामने मैंने जो मामला पारलेमेंट में उठाया था उन आरोपों को ये सारे काज़ात 100% मैं तो कहूंगा 100% से ज़्यादा सिद्ध करते हैं कि ED राजनितिक दबाव में जबरन जूटा मामला बनाती है सरकारों को बड़नाम करती है सरकारों के उपर जूटे आरोप लगाती है सराब घोटाला जैसी कोई चीज उसका कोई सिर्फ पाउं है ही नहीं जिन लोगों के जबरन बयान लेकर E.D. ने ये सारे मामले बनाये हैं वो तो न्याया लेके सामने जाकर कह रहे हैं हुजूर हमें तो मारा जा रहा है हमारे तो कान के परदे फार दिये जा रहे है हमारे परिवार पे दबाव बनाये जा रहा है हम पे दबाव बनाया जा रहा है और जूटे बयान लिये जा रहे है बहुत अच्छा है अब देश की भारत की संसद की पार्लियमेंट की विशेसा अधिकार समिति के सामने जिसने मुझे नोटिस दिया है ये सारे विशे और मामले मैं रखूंगा और इन सारे अधिकारियों क को वहां बुलाने के लिए बोलूँगा कि इन सब को बुलाया जाए और पूछा जाए कि हाई कोर्ट से लेके और न्याया लेओं में जो इनके खिलाफ शिकायते की गई है उसके तत्थ उसकी सच्चाई उसकी हकीकत क्या है मुझे इतनी बात कहनी थी आपका कोई मुद्द एडी खड़ा कर रही है यह उससे संबंदित है यह सारे मामले जो आप लोगों को बताया जाता है घोटाला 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 उस घोटाले में कितना गड़बर जहला है यह सारे बयान इस बात को साबित करते हैं यह सारे बयान यह सारी मेडिकल रिपोर्ट यह हाई कोट क कि याचिका है इस बात को साबित करती है कि घोटाला जैसी कोई बात नहीं दरसल गन पॉइंट पे कान के उपर कनपटी पे बंदूक लगाकर एडी हिटलर के गैस चेमबर में पूस्ताज करके एडी ये सारा कुछ मामला जूठा और बेबुनियाद बना रहा है और देश के पुर्धान मंतुरी नरंद्र मोदी किस तरीके से यहाँ पर विपक्ष को खत्म करने का प्रयास कर रही है क्योंकि लगातर देखा जाए तो विपक्ष का ये आरोफ है कि यहाँ पर देश की प्रधान मंत्री विपक्ष से डरे हुए है, चुनाब नस्दीक है, काम कुछ हुआ नहीं, अब देखना ये पड़ेगा कि क्या यहाँ पर विपक्ष की पार्टी अमेलिकर सुप्रीम कोट और क्या सुप्रीम कोट में यहाँ पर कुछ याच का दायर कर दी जाएगी, लेकिन दर्श को जाते जाते मेरा सवाल आपसे रहेगा कि क्या सच में अब EDCBI का दिरुप्यों किया जा रहा है, आप जरूर बता है, आज के लिए सिर्फ इतना ही देखते रहिए, SPN 9 News.